है नमस्कार दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वाभि आपके सेंकियर में क्या क्या चीजे हैं और आपको किस तरह सै इसकी करने चाहिए जिस आपको अच्छे मार्क मिले देखिए मैटिरस मैं आपकर दो यूनिट है एक फोर्थ है और फिफ्थ यूनिट में आपको है वह सिमेंट्रिक है कैसे हम सिमेंट्रिक आप आपको बताया जाएगा अगर किसी matrix का transpose करो तो वही matrix मिल जाए तो आपका symmetric होता है और अगर negative part मिलता है किसी matrix का आप transpose करिए तो minus दे देगा तो वह SQ symmetric हो जाएगा ठीक उसके बाद आपका Hermitian and SQ Hermitian matrices है Hermitian matrix क्या होता किसी भी matrix का आप क्या करो transpose निकालो उसके बाद conjugate निकालो या conjugate निकालो फिर transpose निकालो तो वही matrix अगर मिलेगा तो आपका Hermitian matrix कहलाएगा इसे A raise to point star से denote करते हैं अगर यही negative में मिल जाता है minus में मिल जाता है तो वहाँ आपका क्या हो जाएगा इसके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी दी जाएगी और फिर उसके बाद triangular and diagonal matrices तो triangular में दो होते हैं एक अपर होता है एक lower होता है उसको बताया जाएगा और diagonal matrices कैसे हंड़रा करते हैं इसके बारे में diagonal matrix के बारे में आपको पता ही होगा क्लेडियन diagonal element रहते हैं बाकि सब 0 रहते हैं तो एक का होता है और एक जो हथा है आपका दिया जाता है जो कोई भी एलीमेंटENTS होते हैं थेक इसके बार rank कअम अन्यमेंटर्ण सब्सक्राइम Bye था स्थ kij jóन आता है आपगा इच्लों फॉर्म के थुरु ही हमनार्म फॉर्म को भी ड्रॉ करते हैं तो इसलों फॉर्म में क्या होता है आपका जो जब मैट्रिक्स उस फॉर्में कर्णवर्ट हो जाता है तो जितने भी नान जीरो रोज होते हैं उनको हम उसकी रैंक कह देते हैं ठीक inverse of a matrix by elementary transformation elementary transformation क्या होता है इसके बारे में आपको बता जाएगा row और column elementary transformation है दोनों की चर्चा यहाँ पर होगी और उसके respect से हम कैसे किसी matrix का inverse निकालते हैं ये भी बताए जाएगा ठीक इसके बाद unit जो 5 होती है उसमें kaitistic equations आपके आते हैं characteristic equation कैसे हम ड्रा करते हैं कोई matrix यह दिया है lambda हम माल लेते हैं कोई eigen value है lambda और i हमारा unit vector होगा इसे निकाल कर यह equal to 0 करते हैं तो हमारा characteristic equation ड्रा हो जाता है अब इसी characteristic equation में जो lambda आपका है वो eigen value को represent करेगा और फिर eigen vectors जो होते हैं किसी matrix के इसी lambda के respect में हम निकालते हैं तो यहाँ पर यह value define होती है उसके बाद कहला है fundamental theorem जो होती है यह काफी important theorem है जो इसी characteristic equation को कोई matrix कैसे satisfy करता है उसके बारे में यहाँ पर चर्चा की जाती है तो जब यह हमें मिल जाता है तो इसी के respect में its use in finding inverse alpha matrix इसके respect में इसी के use से हम किसी matrix का inverse भी निकाल लेते हैं जैसे elementary transformation से भी आप में inverse निकाल सकते हो कैले हमेल्डन theorem के माध्यम से भी आप किसी matrix का inverse निकाल सकते हो तो यह भी बताया जाता है कैसे निकालते हैं जब कोई matrix आपका कैले हमेल्डन theorem को satisfy करता है, तो क्या होता है, जो identity का part होता है, इसको right side में ले जाते हैं, उसी matrix के A inverse part से multiply कर देते हैं दोनों side में, तो कोई changing तो आती नहीं है, आपको पता है, तो जो value हमें मिलती है, right side में तो inverse है, left side में जो value मिल लेगी, उसे solve करोगे, तो inverse निकल जाता है matrix का, इसके बाद application of matrices to solve a system of linear equations, तो किसी भी linear equation को solve कैसे किया जाता है, with the help of matrices, तो उसके बारे में चर्चा है, यहाँ पर दोनों type के बोथ homogeneous and non-homogeneous equations solution कैसे निकालते हैं, यहाँ पर उसके बारे में बताया जाता है, आपको intermediate में जाता है, camera method बताया गया होगा, और भी 2-3 method बताया गया होगे, उनके माध्यम से हम निकालते हैं, यहाँ पर भी उससे related church की जाएगी, और फिर उसके बाद जो important points आपके आते हैं, consistency and journal solution, consistency कैसे दिखाते हैं, कोई फिर matrix दिया रहेगा, उसका augmented matrix निकाल देंगे, augmented matrix के through जो होता है, उसके हम rank और निकालते हैं, तो हमें consistency की कुछ conditions हैं, उसका journal solution कब बनता है, कि कब journal होगा, कम non journal होगा, कब आपका linear देगा, यह सारी values जो होती हैं, यहाँ पर define होती हैं, उसके बाद diagonalization of a square matrix with distinct eigen values, तो diagonalization कैसे हम किसी भी matrix करते हैं, अगर उसके distinct eigen values पता हैं, निस्चित हैं, तो उससे हम diagonalization matrix निकालते हैं, ठीक, और last point जो आपका आता है, वहाँ है quadratic forms, कोई matrix अगर है, तो उसका हम quadratic forms कैसे बनाते हैं, यहाँ पर system दिया रहेगा, एक equations के, कई equations से एक साथ combine रहते हैं, और उनसे हमसे कहा जाता है, कि हमें इसका quadratic form निकाल के बताईए आप, तो वह भी process है, उस process के थुरूर निकाला जाता है, quadratic form आपको पता है, क्या होता है, AX square plus AX, या BX plus C, AX square plus BX plus C, is equal to zero, तो यह होता है, triple form, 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 कई type के forms इसमें दिये होते हैं, तो उसको भी हम निकालते हैं, तो यह हमारा matrix का syllabus है, जो हमारे BX second year में काम आता है, इसकी approach कैसे हम देखिए, define करते हैं, यहाँ पर जो questions आते हैं, rank से related एक long questions आता है, पहले Hamilton theorem से related, consistency से related questions आते हैं, ज्यादा तर, elementary transformation, slow and normal form कैसे किसी matrix का निकालते हैं, Hermesia matrix से related questions आते हैं, बहुत सारी questions जो है, आते हैं, और यह सारी questions काफी simple भी होते हैं, क्योंकि यह सारे numericalize होते हैं, theoreticalize तो है नहीं, तो numerical value हमें डिख जाती है, उसके माद्यम से हम किसी भी matrix का solution निकाल के जो पूछा जाता है, उससे बता देते हैं, और अगर आप मान लिजिए कि कोई high level के examination की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए भी यह काफी important rule अदा करता है, क्योंकि जब यह चीज़ें आपको पता रहेंगी, तो मैंने आपको बताया था अपने previous lecture में, कि अगर आपको matrices आ रहा है, तब ही आप linear algebra पढ़ पाओगे, सब्सक्राइब को पढ़ने से पहले मैं मैटिस को आपको पढ़ाओंगा, मेरा जो अगला lecture होगा, वो मैटिस से ही related होगा, थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वेडियो,